हेलो दोस्तों, मेरा नाम है gulshn Singh Gulati, sales trainer और मोटिवेशनल स्पीकर, और आज स्वागत है आपका इस वीडियो के अंदर। थंबनेल के अंदर आपने टॉपिक देख ही लिया होगा। टॉपिक क्या है? जिज्ञासा है, क्यूरियोसिटी है कि क्या दुनिया के जितने भी महान sales के लोग हैं, क्या वो लोग बनते हैं या वो लोग पैदा होते हैं? Are salespeoplebornormade they are made? बनाए जाते हैं या पैदा होते हैं? दोस्तों 80 से ज्यादा परसेंट लोगों की एक गलत फहमी होती है जब भी वो किसी एक अच्छे sales professional को देखते हैं, वो उनको देखकर ये बोलते हैं कि आप कर सकते हो ये वाला काम, मैं नहीं कर सकता, मेरे बस का नहीं है, ये काम मैं कर नहीं पाऊंगा। क्योंकि वो दूसरों को देखकर अंदाजा लगाता है कि सामने वाला जो sales का प्रोफेशनल है ये बचपन से ऐसा होगा, ये पैदाइशी इतना अच्छा होगा। बट ये सच्चाई नहीं है दोस्तों। अधिकतर लोग 100 मैं कहूंगा 100 आउट ऑफ 100% जो टॉप sales professional हैं वो पैदा नहीं होते, वो समय के साथ बनते हैं, वो बनते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ी होगी कभी, न्यूज़पेपर में आपने जरूर पढ़ा होगा कि जब कोई इंसान मरता है तो वहां पर लिखा होता है कि एक बहुत अच्छा म्यूजिशियन था जिसकी डेथ हो गई, एक बहुत अच्छा क्रिकेटर था जिसकी डेथ हो गई, एक बहुत अच्छा राइटर था, एक बहुत अच्छा इंजीनियर था, एक बहुत अच्छा डॉक्टर था जिसकी डेथ हो गई। बट क्या आपने कभी न्यूज़पेपर में ऐसा पढ़ा कि आज मां ने एक बहुत अच्छे डॉक्टर को जन्म दिया, मां ने एक बहुत अच्छे इंजीनियर को जन्म दिया, एक बहुत अच्छे चार्टर्ड अकाउंटेंट को जन्म दिया, एक बहुत अच्छे राइटर को जन्म दिया? क्या कभी हमने ऐसा पढ़ा दोस्तों? ऐसा कभी भी नहीं हुआ, क्योंकि जब जन्म होता है तो सिर्फ एक बच्चे का होता है, बट जब डेथ होती है तो उसके साथ उसका काम भी जुड़ जाता है। यानी कि पैदा होने से लेकर मरने तक बीच की जो जर्नी थी ये डिसाइड करती है कि हम कौन बनेंगे और कौन नहीं बनेंगे। तो सिमिलरली कोई भी महान sales professional पैदा नहीं होता दोस्तों, वो बनता है। वो बनता कैसे, आइए ये बात करते हैं। वो बनता है तीन कारणों से। सबसे पहले तो वो बनता है चॉइस करने से, निर्णय लेने से, डिसीजन लेने से कि मैं एक अच्छा sales professional बनना चाहता हूं। जब तक वो डिसाइड नहीं करता, चॉइस नहीं करता, वो कभी भी टॉप पर पहुंच नहीं पाता। दोस्तों जब हम स्कूल पढ़ रहे होते हैं, कॉलेज पढ़ रहे होते हैं, हम लोग हमेशा एम करते हैं कि मुझे बड़े होकर डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, लॉयर बनना है, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आईएएस ऑफिसर। ये गिनती की चीजें हमारे दिमाग के आगे होती है। कभी भी हम एम नहीं करते कि हमें बड़े होकर sales में जाना है, sales में जाकर अपना करियर बनाना है। बावजूद इसके कि एक बहुत अच्छी लाइन है और जो बोली जाती है बार बार, selling is the highest paying profession of the world. दुनिया का सबसे ज्यादा पैसा कमाकर देने वाला ये profession है। फिर भी बचपन से हम कुछ और profession की सोच लेकर बैठे होते हैं। और जब एक्सीडेंटली, मैं फिर से वर्ड यूज करता हूं, जितने भी लोग sales में आते हैं वो एक्सीडेंटली आते हैं, कभी भी एम करके नहीं आते। तो एक्सीडेंटली आप आ तो सकते हो, बट एक्सीडेंटली आप टॉप 10% में या टॉप 20% में पहुंच नहीं सकते दोस्तों। टॉप 10% में पहुंचने के लिए you have to make a choice. आपको चॉइस करनी पड़ती है कि क्या टॉप 10% में आपको आना भी है नहीं। इसलिए मैंने कहा ना, चूज करना बहुत जरूरी है। एक्सीडेंटली आ गए बट एक्सीडेंटली टॉप 10 में नहीं पहुंचोगे, मेक अ चॉइस कि आपको अपनी कंपनी के, अपनी ऑर्गेनाइजेशन के टॉप टेन परसेंट लीग को ज्वाइन करना है। और एक बार आप ये चॉइस कर लेते हैं, उसके बाद जो दूसरा रीजन है जो आपको एक अच्छा sales प्रोफेशनल बनाता है, sales के लिए आपको और तैयार करता है, वो दूसरा रीजन है ट्रेनिंग। आपने चॉइस कर लिया कि मुझे ये बनना है, अब उसके बाद ट्रेनिंग बहुत जरूरी है दोस्तों। दोस्तों एक इंडिविजुअल डॉक्टर बनता है तो अपनी लाइफ के वो पांच सात साल पढ़ाई करता है, ट्रेनिंग करता है, वो बीटेक करता है, इंजीनियर बनता है, चार साल लगाता है, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बनता है, पांच साल लगाता है, लॉयर बनता है तब भी तीन साल लगाता है। अगर वो एक म्यूजिशियन बनता है तो वो अपनी लाइफ के पांच से दस साल लगाता है। अगर कहीं एथलीट बनता है तो दस से बारह साल लगा देता है। यानी कि एक तो हो गया डिसीजन के ये सब लोग पहले डिसाइड करते हैं कि इन्हें क्या बनना है, और फिर इसके बाद आता है इनकी ट्रेनिंग। सिमिलरली यहां पर भी अगर आपको टॉप टेन परसेंट में जाना है दोस्तों तो ट्रेनिंग का बहुत बड़ा यहां पर रोल है। वो लोग जो टॉप एटी परसेंट, जो टॉप टेन परसेंट में होते हैं और बॉटम एटी परसेंट में होते हैं, नाइंटी परसेंट में होते हैं, उन दोनों में मेहनत का फर्क नहीं है। दोनों दोस्तों मेहनत दोनों एक जैसी कर रहे होते हैं, फर्क आ जाता है दोनों के ट्रेनिंग लेवल का कि एक इंडिविजुअल मेहनत फील्ड पर भी करता है और मेहनत अपने ऊपर भी करता है, और जो दूसरा इंडिविजुअल है जो बॉटम एटी परसेंट में है, बॉटम नाइंटी परसेंट में, वो सिर्फ फील्ड पर मेहनत करता है। तो यहां पर sales में चॉइस के बाद ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अपने आप से पूछिए, आपने sales की कितनी बुक्स पढ़ी हैं, आपने मोटिवेशन की कितनी बुक्स पढ़ी हैं, बॉडी लैंग्वेज की books, training workshop, CDs, audio programs, ये सारी चीजें हैं जो आपको एक प्रोफेशनल बनाती हैं दोस्तों। आप प्रोफेशनल की तरह सीखते हैं, लर्न करते हैं, तब भी परफॉर्म करते हैं। और तीसरा फैक्टर जो आपको एक अच्छा कामयाब sales प्रोफेशनल बनाता है, वो तीसरा फैक्टर है दोस्तों practice. जो मैंने सीखा उसकी मैं कितनी practice करता हूं। मैंने डिसाइड कर लिया, मैंने ट्रेनिंग ले ली, और अब आता है practice के मैं क्या practice कर रहा हूं। दोस्तों हम सब लोगों ने कोटेशन सुनी हुई है, वो कोटेशन क्या है? Practice makes the man perfect, कि हम जितनी practice करते हैं हम उतना परफेक्ट होते हैं। दोस्तों कहीं हद तक ये सिचुएशन जो है, कोटेशन सही भी है और गलत भी है कि बिल्कुल practice करने से हम परफेक्ट होते हैं, बट सवाल यह है कि practice किस चीज की कर रहे हैं। अगर बार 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 गलती करने की practice कर रहे हैं तो दोस्तों बिल्कुल तय है कि हम गलती करने में परफेक्ट हो रहे हैं। तो क्या हम इंप्रूवमेंट की practice कर रहे हैं? क्या जब मैं कल sales कॉल लेकर आया और रिजल्ट नहीं आया तो मैंने देखने की कोशिश करी कि उसमें से क्या था जो मुझे नहीं आता था, क्या था और जो मैं कर सकता था। अगर मेरी practice में इंप्रूवमेंट नाम का शब्द जुड़ा हुआ है तो, तो दोस्तों आपको कोई रोक नहीं सकता। आप किसी भी फील्ड में है sales में, आप बहुत पैसा कमाने वाले हैं, बहुत ऊपर आप जाने वाले हैं। तो practice क्या करना है? Practice करना है इंप्रूवमेंट। जो ट्रेनिंग सीखी उसकी practice और साथ साथ जो गलती हुई वहां पर इंप्रूवमेंट, ये दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन आपको जो है एक असली sales प्रोफेशनल दोस्तों बनाता है। तो इन्हीं शब्दों के साथ ये तीन बातें जो मैंने बताई, ये तीनों बातों को अगर आप अपनी लाइफ के अंदर ऐड करते हैं तो बहुत सक्सेसफुल एक sales प्रोफेशनल आप बन जाते हैं। मेरा फिर से ये मानना है कि sales के लोग पैदा नहीं होते, वो बनते हैं चॉइस करने से, practice करने से और ट्रेनिंग लेने से। तीनों काम अगर आप करते हैं, किसी भी profession में आप हैं, आप टॉप टेन परसेंट में हंड्रेड परसेंट पहुंचेंगे। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, शेयर करें उन सब लोगों के साथ जो sales के इस profession में हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, जरूर करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि sales से रिलेटेड ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आप तक पहुंचाता रहूंगा। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so very much.